Hello everyone, welcome to Being a Best Teacher YouTube channel. In this lecture we are going to understand about the topic juvenile delinquency. देखिए juvenile होते हैं बाल, ठीक है, इसको हिंदी में समझना बहुत ज़रूरी है सो that हम कंप्लीट टॉपिक को अच्छे से समझ सकें। सो, यहाँ पे जो है juvenile का मीनिंग होता है बाल और delinquency का मीनिंग होता है अपराध, यानी कि बाल अपराध, ठीक है, यानी कि बच्चों के द्वारा जो किए गए क्राइम्स होते हैं, बच्चे जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं। तो इसी टॉपिक को ब्रीफ में आज हम समझेंगे। देखिए क्रिमिनल एक्टिविटी जो भी 18 कम जो भी इंडिविजुअल, देखिए जो भी पर्सन 18 वर्ष से कम आयु का है, मतलब कि उसकी एज है 18 साल से कम की, और उसके द्वारा कोई क्रिमिनल एक्टिविटी या अपराध किया जाता है तो वो कहलाता है juvenile delinquency. एक एग्जाम्पल इसका हम लेना चाहेंगे। देखिए इंडिया के अंदर दिल्ली में निर्भया कांड हुआ था, उसमें आपने देखा होगा एक जो वहाँ पे रेपिस्ट था वो लाइक 18 वर्ष से कम का था, बाकी सबको तो जो है लाइक फांसी की सज़ा हो जाती है पर उसको नहीं होती है। आज भी वो अपनी ज़िंदगी जी रहा है। उसको देखिए एक स्पेशल एनजीओ के द्वारा लाइक juvenile जो इनके स्कूल्स होते हैं वहाँ पे भेजा जाता है एंड वहाँ पे जो है उसके लिए लाइक वो अपनी आगे की लाइफ में सुधर जाए और अपने लाइक मेंटल प्रॉब्लम्स जो उसकी हैं उस पर वो काम कर सके, तो इसलिए उसको भेज दिया। बेसिकली उसको सज़ा नहीं हुई, बाकी सबको हुई, क्योंकि यहाँ पे juvenile delinquency का केस था, राइट। सो, देखिए ऐसा है क्यों, पहले ये समझते हैं। देखिए 18 वर्ष से कम आयु का जो होता है, ठीक है, यानी कि एडोलेसेंस और चिल्ड्रन, तो वो मैच्योर नहीं होते हैं कम्प्लीटली, वो मैच्योरिटी की तरफ बढ़ रहे होते हैं, राइट। सो यहाँ पे जो पर्सन टोटली मैच्योर नहीं है तो वहाँ पे उसको अगर लाइक उससे कोई अपराध हो जाता है, लाइक हम बोलते हैं ना बच्चे कोरे कागज़ की तरह होते हैं, आप उन्हें जो सिखाओगे वो सीख जाएंगे, यानी कि किसी के बहकावे में आके कर लिया, जोश में आके उन्होंने कोई क्राइम कर लिया, राइट, चैलेंज करते हुए कर लिया, मतलब कि उन्होंने बाल बुद्धि, बच्चों वाले दिमाग से वो काम कर दिया है, राइट। सो यहाँ पे वो मैच्योर्ड नहीं है, होशो हवास में अपने कम्प्लीटली नहीं होते हैं, उनको जो जिस तरीके से लाइक उनको मैप कर देता है या जिस तरीके से उनको जो डायरेक्शन पाथ मिलती है वो वो काम कर देते हैं। So that is why it is required कि बच्चा जो है उसको सही दिशा मिले, राइट। और अगर उसने कोई क्राइम कर दिया है, 18 साल से कम का है, तो वहाँ पे उसको लाइक वो सज़ा नहीं होगी जो एक आम आदमी को होगी, यानी कि एक एडल्ट को होगी।
सो यहाँ पे उनके लिए अलग से लॉज होते हैं और उनके लिए अलग से इन क्राइम एक्टिविटीज़ की सज़ा होती है, राइट। चाहे वो कितने भी सीरियस क्राइम्स हो, जैसे कि रॉबरी, मर्डर, ठीक है, या कोई भी, तो यहाँ पे देखिए juvenile कोर्ट्स होते हैं और उनके द्वारा उनका फैसला सुनाया जाता है, ना कि नॉर्मल, नॉर्मल जो कोर्ट्स होते हैं, राइट। और नॉर्मल कोर्ट्स भी अगर इनको देख रहे हैं तो वो juvenile delinquency का बिल्कुल ध्यान रखेंगे, राइट। सो बेसिकली यही है juvenile delinquency. And her country के अपने juvenile कोड्स होते हैं, अपने हिसाब से इनके लिए जो है, अ, रूल्स एंड रेगुलेशन सेट होते हैं, राइट। ओके, इंडिया के अंदर हम बात करें तो देखिए juvenile delinquency जो है एक, अ, अनदर प्रॉब्लम है। एंड यहाँ पे बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो अपराध कर देते हैं, अठारह सा-, साल से कम की आयु के होते हैं, और इस वजह से देखिए चाहे वो कितने भी बड़े अपराध करें, ठीक है, एक तो उनको सज़ा नहीं होती है, राइट। अ, जैसे कि हमने जो एग्जाम्पल लिया उसमें भी लाइक पब्लिक बहुत भड़की हुई थी, पब्लिक चाहती थी उसको लाइक सज़ा हो, फांसी की सज़ा हो, बट ऐसा कोर्ट के द्वारा नहीं करा गया था, राइट। ऐसा कोर्ट के द्वारा क्यों नहीं किया गया था, क्यों उनको फांसी की सज़ा या एक सीवियर सज़ा नहीं दी गई थी, क्योंकि वहाँ पे वो juvenile था, राइट। और देखिए juvenile delinquency यानी कि juvenile के द्वारा जब कोई क्राइम किया जाता है तो वहाँ पे सिर्फ वही सफ़र नहीं करता है, वहाँ पे जिस सोसाइटी से वो आता है, जिस फैमिली से आता है, वो सोसाइटी, फैमिली, मतलब यहाँ पे देखिए मल्टीपल कॉन्सिक्वेंसेज है, मल्टीपल सफ़रर्स है, वो तो सफ़र कर ही रहा है, साथ में विक्टिम की जो फैमिली है वो भी सफ़र करती है और उसका फ्यूचर, उनकी फैमिली का सिचुए-, सिच-, देखिए फ्यूचर, और जिस सोसाइटी से वो आता है एक वहाँ पे देखिए धब्बा लग जाता है, एक लाइक उनको भी अफेक्ट होता है। सो एक गलती और ये बहुतों को इफ़ेक्ट करता है, राइट। अब देखिए इसके कारण हम बोल देते हैं, हो सकता है जिस तरीके से बच्चे का, juvenile का बेसिकली पालन पोषण हुआ हो, यानी कि सोशो इकोनॉमिक और साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स उसको हो सकती हैं, उसकी फैमिली को हो सकती हैं, उस वजह से उसने वो किया हो, राइट। सो इन साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स की वजह से ही ज़्यादातर देखा गया है कि बाल अपराध होते हैं, रॉबरीज होती हैं, रेप्स होते हैं, असॉल्टमेंट्स होते हैं, ईव टीजिंग और समथिंग लाइक that, ठीक है। सो छोटे देखिए इस, अ, उम्र में जो होते हैं, बालपन में ही देखा गया है अगर कोई प्रॉब्लम है लाइक साइकोलॉजिकली, सोशियोलॉजिकली, इकोनॉमिकली, अगर, अ, जो juvenile है वो किसी भी लाइक बच्चा जो है बेसिकली हम बोलेंगे चिल्ड्रन या एडोलेसेंस, अगर वो किसी भी इस प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं तो वहाँ पे वो ड्रग एब्यूज़, अल्कोहल, इन सब चीज़ों से भी हैबिचुअल हो जाते हैं और इन सब चीज़ों की वजह से भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ देखने को मिलती हैं, राइट। सो इन सब कंडीशंस को ही देखते हुए जो है juvenile delinquency, यहाँ पे देखिए एक कॉन्सेप्ट आया, राइट, और इनके लिए अलग से लॉज बने, अलग से कोर्ट्स हैं और इनको इतनी सीवियर पनिशमेंट, सीवियर देखिए, अ, जो अपराध रहते हैं उनके लिए भी नहीं होती हैं, right. So that is the thing.
Okay, now definitions यहाँ पे हैं juvenile delinquency की कुछ, and it is very important to write the definitions in the answer always. Why it is so? Because, uh, देखिए definitions always add what adds a spark to your answer, so it is very important that you are going to add some of the definition at least in your answer, right? Okay, now uh, here you can see the first definition is given by Bert, next definition is given by Friedlander, then William H. Sheldon, C.B. Mamoria, then K L Sharma. तो आप यहाँ पे कोई भी Definition आपको अच्छी लगे, एक या दो, आप यहाँ पे डेफिनेशंस यहाँ से चूज़ करके या और कहीं से आपको आपकी बुक से मिलती है या, अ, मे बी इंटरनेट से आपको मिलती है, तो वो डेफिनेशंस जो भी आपको ईजी लगे वो आप डाल सकते हैं। अब देखिए juvenile delinquency के कॉजेज़ क्या हैं, that we need to see, because if somebody is doing the crime, the severe crime, specially the children और the adolescents, then what are the causes of it, right? देखिए कोई भी सोसाइटी हुई, वहाँ की सोसाइटी हमेशा अपने बच्चों का ध्यान रखती है, राइट? सो that बच्चे जो हैं किसी भी गलत संगत में या गलत चीज़ों में ना पड़ जाएं, राइट? ये हर एक सोसाइटी की, हर एक देश की ये कोशिश रहती है, राइट, कि बच्चे जो हैं एक सही डायरेक्शन पे चले, क्योंकि वो आने वाली जनरेशन है, देश का आने वाला भविष्य है। फिर भी अगर हम बात करें तो juvenile delinquency यानी कि बाल अपराध के क्या-क्या यहाँ पे कॉजेज़ रहते हैं, तो उसमें से फर्स्ट है individual factors. This talks about एक ऐसा बाल, एक ऐसा बच्चा जिसको प्रॉपर एजुकेशन नहीं मिली है या उसका intelligence level, IQ level proper नहीं है, राइट? और उस लाइक प्रॉपर एजुकेशन ना होने के वजह से वो इन सब चीज़ों में पड़ जाए, लाइक, लाइक कोई अपराध कर ले, राइट? इसके अलावा देखिए या तो बच्चा बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो या माँ बाप के द्वारा बच्चे का जो पालन पोषण है वो बहुत ही लाइक देखिए पैम्पर्ड बच्चा हो, मतलब कि बहुत ही, या तो हम बोल सकते हैं गलत तरीके से किया हो, बहुत ही लाइक बच्चे को अत्यधिक लाड प्यार माँ बाप की साइड से बच्चे को दिया गया हो या बच्चे का जो है माँ बाप की साइड से बिल्कुल ध्यान ही ना दिया गया हो। देखिए दोनों केसेस ही, अ, बच्चे को juvenile delinquency की तरफ ले जा सकते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा लाड प्यार होना और बिल्कुल ही ना होना, दोनों केसेस में। So it is very much required कि पेरेंट्स की साइड से भी, अ, लाइक प्रॉपर पेरेंटिंग की जाए, ठीक है। बच्चा अपने एग्रेशन पे, अपने बिहेवियर पे कंट्रोल करना उसको सिखाया जाए सो that वो इन चीज़ों में ना पड़े, राइट। और एक नज़र बच्चे के ऊपर हमेशा रखनी तब तक वो 18 वर्ष का नहीं हो जाता है स्पेशली, ताकि वो देख सके कि बच्चा किस संगत में है, किस में नहीं है, उसका बिहेवियर कैसा है, वो किस डायरेक्शन, किस पाथ में जा रहा है। और properly education first of all, देखिए इसलिए ही 6 से 14 वर्ष की आयु free compulsory, free and compulsory education है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन देता है, राइट, राइट टू एजुकेशन है, राइट। सो ये चीज़ें क्यों हैं, that is why कि हर जन जन को, हर बच्चे को शिक्षा मिले और वो इन चीज़ों में ना पड़े, ठीक है। हर देश की अपनी कोशिशें रहती हैं कि बाल अपराध कम से कम या ना हो उनके देश में, ठीक है। अगला है फैमिली फैक्टर्स। देखिए ये अगेन इंडिविजुअल फैक्टर्स तो ऊपर हमने बात की, फैमिली की तरफ से किस तरीके का लालन पालन है, आ, किस तरीके की पेरेंटिंग स्टाइल है, कितना कंट्रोल पेरेंट्स का है, कितना नहीं है, कितना सुपरविजन है, पेरेंट्स के साथ कोई कॉन्फ्लिक्ट तो नहीं है, पेरेंट्स बच्चे को एब्यूज़ तो नहीं करते हैं इमोशनली, साइकोलॉजिकली और फिजिकली, यानी कि मार पिटाई, लाइक बच्चे को ताने देना या नैगिंग करना, टोकना, बच्चे को साथ झिक झिक करना बा, बात बात पे, तो ऐसा बिहेवियर तो पेरेंट्स का नहीं है। तो जनरली देखा गया है इस तरह की बिहेव ऐसी फैमिलीज से जो बच्चे आते हैं वो भी बाल अपराध का लाइक इन बाल अपराध में हमें देखने को मिलते हैं कि इन कॉजेज़ की वजह से भी बच्चे जो हैं अपराध करते हैं, ठीक है। अगला है मेंटल हेल्थ फैक्टर्स। देखिए बहुत बच्चे होते हैं जिनकी मेंटल हेल्थ ठीक नहीं होती है, ठीक है। अब मेंटल हेल्थ ठीक ना होना ये कोई डिसऑर्डर भी हो सकता है या फैमिलीज़ की वजह से भी हो सकता है, या बच्चे का आईक्यू लेवल कम है उस वजह से भी हो सकता है, या मे बी कोई एक्सीडेंट या कोई घटना बच्चे के साथ हो गई हो, जैसे कि लेट सपोज उसके पेरेंट्स का डाइवोर्स हो गया हो या लेट सपोज उसके पेरेंट्स की मृत्यु हो गई हो, तो इस वजह से बच्चे को ऐसा झटका लगा हो कि उसकी मेंटल हेल्थ ठीक ना हो और इस कारण से वो कोई बाल अपराध कर ले, ठीक है। अगला है सब्सटेंस अब्यूज़। देखिए ये तो बहुत बड़ा कारण माना जाता है। जनरली जो बच्चे लाइक कम उम्र में ही ड्रग्स लेना, अल्कोहल लेना, स्मोकिंग करना स्टार्ट कर देते हैं, तो वो अपने होश में ना होने के कारण देखा गया है बाल अपराध कर देते हैं, यानी कि अपराध कर देते हैं कोई ऐसा जो कि लाइक देखिए हम सीवियर केसेस की भी यहाँ पे बात कर रहे हैं कि ऐसा अपराध करना जिसकी, जैसे हमने देखिए निर्भया कांड को डिस्कस किया कि वहाँ पे क्या हुआ, वहाँ पे एक जो juvenile था उसको इतने बड़े अपराध के बाद भी सज़ा नहीं दी गई, जबकि बाकी जो अपराधी थे उन सभी को सज़ाए मौत दी गई, ठीक है। बट वहाँ पे इनको फांसी की सज़ा इसलिए नहीं होती है क्या, क्योंकि ये juvenile होते हैं, इतना बड़ा जो है अपराध करने के बाद भी, क्योंकि अगेन वही चीज़ आती है कि ये जो है अपनी मेच्योरिटी की तरफ बढ़ रहे हैं, वो मैच्योर्ड प्रॉपरली नहीं होते हैं, राइट। साइंटिफिकली अगर हम ये सब देखें तो, right, so that is why यहाँ पे ये सब सर्कमस्टांसेस है, ये सब कॉजेज़ हैं और उसी की वजह से इनके लिए अलग से लॉज, अलग से कोर्ट्स, अलग से लाइक ट्रीटमेंट्स रखे हुए हैं। सो सब्सटेंस अब्यूज़ की बात करें तो सब्सटेंस अब्यूज़ यानी कि कुछ ऐसी चीज़ों में बच्चे पड़ जाते हैं ड्रग्स वगैरह के कारण, वो अपने होशो हवास में नहीं होते हैं और कुछ ऐसे सीवियर अपराध जो हैं कर बैठते हैं। अब इनके लिए Preventive मेजर्स कैसे हैं, कैसे हम अपनी सोसाइटी को बचा सकते हैं बाल अपराध से, ताकि हमारे इर्द गिर्द जो बच्चे हैं वो इन सब में ना पड़े, ठीक है। एज अ टीचर हमारा बहुत बड़ा रोल यहाँ पे होता है बच्चे को शेप अप करने में, बच्चे का मेंटल सेट, बच्चे को साइकोलॉजी शेप अप करने में, ठीक है, साइकोलॉजिकली।
So first is creating and inspiring a team work of private and public agencies devote a preventive work. ठीक है, मतलब कुछ ऐसी एजेंसीज, कुछ ऐसे ग्रुप्स हों जो इसके लिए मिलजुल कर काम करें। Next is giving proper training to the members and staff of organization concerned with delinquency control, कि जो स्टाफ इंक्लूडेड है, the persons who are concerned with it, so that they have the proper control, right? Then establishing child guidance clinics, this should be there to give appropriate treatment कि जो भी बच्चा यहाँ पे डिस्टर्ब या माल एडजस्टेड हो तो उसको टाइमली, देखिए इससे पहले सिचुएशन हमारे हाथ से निकले तो उससे पहले बच्चे को सही गाइडेंस वो प्रोवाइड कराएँ। एंड स्पेशली देखिए going to the psychiatrist, going to the psychologist is not like कि उस, उसको कोई दिमागी रूप से प्रॉब्लम है या वो इंडिविजुअल मैड है, सिक है, so that doesn't mean that. देखिए आप शारीरिक रूप से बीमार होते हैं तो आप डॉक्टर के पास जाते हैं, दवाई लेते हैं, तो अगर आप मानसिक रूप से भी बीमार हैं तो आप दिमाग के डॉक्टर के पास जाएंगे, अपना ट्रीटमेंट लेंगे, ठीक हो जाएंगे और नॉर्मल लाइफ बिताएंगे। सो that doesn't mean कि उसको कोई प्रॉब्लम है और वो लाइफ लॉन्ग रहेगी, right? Okay, now educating of the families, देखिए फैमिली एजुकेशन बहुत ज़रूरी है कि बच्चे का लालन पालन जो है, पालन पोषण जो है वो सही तरीके से पेरेंट्स के द्वारा किया जाए। अ, देखिए हमने पेरेंटिंग स्टाइल ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, यानी कि एक बैलेंसिंग पेरेंटिंग हो, बच्चे और चाइल्ड के बीच एक बैलेंसिंग रिलेशनशिप रहे, अत्यधिक लाड प्यार भी ना हो, ठीक है, और ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस भी ना हो, ना ज़्यादा निग्लेक्शन हो, एक प्रॉपर बैलेंस वहाँ पे रहना चाहिए। अगर वहाँ पे कहीं पे भी डिस्टर्बेंस आती है तो जनरली देखा गया है बच्चे माल एडजस्टेड होते हैं, राइट, और उसी की वजह से juvenile delinquency है, right. Next is establishing wholesome recreational agencies to prevent young children from becoming the victim or illicit or wholesome recreation के कुछ ऐसी एजेंसीज काम करें इसके लिए, जो इंडिया में देखिए काफ़ी सारी एनजीओज इसके लिए काम भी कर रही हैं and not only in India, internationally काम कर रही हैं, सो that बच्चे जो हैं इन चीज़ों में ना पड़े। स्पेशली देखिए स्लम वगैरह के अकॉर्डिंग टू रिसर्च सर्वेज के अकॉर्डिंग जो है, मैं डाटा उसके अकॉर्डिंग आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, स्लम्स के बच्चे जो हैं वो चोरी में, रॉबरी एक्टिविटीज़ में जनरली ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो ऐसी बहुत सारी एनजीओज़ हैं जो टाइम टू टाइम इन बच्चों के लिए जो है प्रोग्राम्स कराती रहती हैं, राइट, तो उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। Next is giving proper assistant to under privileged children to build in them good character and uh, law abiding uh, attitude. This properly means कि कुछ ऐसी एजेंसीज या एवरीवन, देखिए I will say कि एवरीवन इन the society, जो भी बच्चे के इर्द गिर्द है या आपके इर्द गिर्द जो बच्चे हैं, तो उनका एक गुड करेक्टर फॉर्मेशन हो, मॉरल वैल्यूज़ उनके अंदर हो, ठीक है। और इसलिए देखिए ये सब्जेक्ट भी स्कूल्स में रखा जाता है और वो रूल्स को फॉलो करे, ये चीज़ सिखाई जाए। देखिए अगर आप अपने बच्चे को गाड़ी, बाइक या कुछ भी लेकर देते हैं, ठीक है, या आप एक इवन साइकिल, देखिए अठारह वर्ष से कम का बच्चा है तो एक साइकिल भी देते हैं, तो उसको प्रॉपरली रोड पे जाने पे ये सिखाएं that you have to obey the traffic rules, right. आपको साइकिल पे भी अगर आप हो तो रेड लाइट पे रुकना है, you have to wear the helmet as well, knee guards पहनने हैं, एल्बो गार्ड्स आपको पहनने हैं, that is the correct way अगर आप रोड पे साइकिल भी लेके जा रहे हो। बट ऐसा अगर पेरेंट्स या उनके इर्द गिर्द के लोग ही करेंगे तो बच्चा क्या फॉलो करेगा। So it is very much required कि बच्चे को आप सही शिक्षा दें, गुड करेक्टर फॉर्मेशन, लॉज वो फॉलो करे और मॉरल वैल्यूज़ पे वो चले। तो ऐसी चीज़ें आप मतलब ऐसा करेक्टर बच्चे का बनाएं। Next is adopting various means of propaganda such as radio, movies, television, newspaper, magazine etcetera to realise the importance of law abiding. मतलब अगर बच्चा देखिए लॉज को तोड़ता है तो उसको आप रेडियो पे, मूवीज़, टेलीविज़न, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स के थ्रू बताइए कि उसकी सज़ा क्या होती है और वो कितना सीवियर हो सकता है, उसके लिए भी उसके कॉन्सिक्वेंसेस, अगर वो ऐसा करेगा तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस यानी कि क्या निष्कर्ष उसका होगा, ठीक है। और अगर वो वहाँ पे इन चीज़ों को फॉलो करेगा तो कैसे उसको एप्रिसिएशन और रिवॉर्ड भी मिल सकता है, right. And it is very much required कि बच्चा कोई सही काम करता है, अच्छा करता है तो आप उसको एप्रिसिएशन और रिवॉर्ड दें, और गलत करता है तो उसको एग्जाम्पल्स दें कि इसका दुष्परिणाम भी क्या हो सकता है। Next is improving the social environment. देखिए जहाँ पे हमें पता है लाइक uh, uh, बच्चे जो हैं गलत आदतों में पड़ सकते हैं तो वहाँ के एरिया पे नज़र रखना, this is the respective NGO का काम ही नहीं, गवर्नमेंट का भी काम है। Slum areas, busy market places, gambling centres, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हम uh, जो है एक ध्यान रखें, ठीक है। और देखिए अक्सर आपने देखा होगा, एक छोटा सा एग्जाम्पल यहाँ से लिखते हैं, आपके घर के आसपास कोई भी अल्कोहल शॉप हुई, लिकर शॉप that is, ठीक है, या कोई भी जहाँ पे सिगरेट मिलती है ऐसी शॉप हुई, तो वहाँ पे हमेशा ये लिखा रहता है कि 18 वर्ष से कम आयु के बच्चों को जो है लाइक 18 पर्सन्स को सिगरेट नहीं दी जाएगी। अल्कोहल लिकर अगर आप 25 वर्ष से आप कम हैं, जो पहले 18 थी अब 25 हो गई है, तो उनको नहीं दी जाएगी। ऐसा क्यों है? क्योंकि हम चाहते हैं कि बच्चे जो हैं गलत आदतों में ना पड़े और कहीं ना कहीं बाल अपराध को रोकने के लिए ये सब स्टेप्स रुक जो है अपनाए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा, right. Okay, next is spotting potential delinquents delinquents by predictive test in the school and giving appropriate treatment to the such children. देखिए कुछ ऐसे टेस्ट भी हैं जिनसे हम बच्चे का माइंडसेट क्या है, उसकी मेंटालिटी क्या है, वो पता लगा सकते हैं, ठीक है। So it is very important कि कुछ ऐसी टेस्ट या कुछ ऐसी चीज़ों के साथ हम स्कूल में भी या अपने इर्द गिर्द के बच्चों का टेस्ट लेकर पता लगाए कि उनका माइंडसेट या उनकी थिंकिंग क्या है, और अगर वो गलत डायरेक्शन में उनकी थिंकिंग है तो उसको समय रहते जो है हम कंट्रोल करें और उनको सही डायरेक्शन पे लेके आएँ, ठीक है। और जो प्रॉब्लम्स हैं बेगिंग की, पॉवर्टी की, ये सब रिमूव करना बहुत ज़रूरी है। देखिए हम जनरली मुंबई का एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है, जिसको हमेशा देखिए हम बिज़ी एक सिटी के नाम से जानते हैं कि वहाँ पे आ, जो है बहुत बच्चों की किडनैपिंग करके उनसे भीख मंगवाई जाती है और ये ऐसे बिज़नेस कुछ लोग कर रहे हैं। तो इन चीज़ों पे भी कंट्रोल किया जाए और हमारी गवर्नमेंट इस पे एक अच्छी पैनी नज़र रखे ताकि ये सब चीज़ें कम हो सकें, ठीक है। तो काफ़ी लॉन्ग टॉपिक है और बहुत कुछ है यहाँ पे लिखने के लिए। मैं आप सभी से एक एग्जाम्पल आप देखिए ऐड करें इस टॉपिक में, अगर आप ये एज अ क्वेश्चन अटेंड करते हैं, आंसर लिख रहे हैं, तो एक एग्जाम्पल ज़रूर डालें, ठीक है। आप कोई भी रिसेंट का juvenile delinquency का लाइक देख सकते हैं कि कौन सा केस हुआ है और उसका एग्जाम्पल इस क्वेश्चन में डाल सकते हैं, तो और ज़्यादा अच्छा आंसर आपका लगेगा। सो, इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलेंगे बहुत जल्द एक नई वीडियो में। धन्यवाद।